नमस्कार, फाइटर समाचार में आपका स्वागत है। पेश आज 9 अप्रैल सुबह 6 बजे राजस्थान की खास खबरें। राजस्थान के मुख्य सचिव सुधांश पंत जयपुर विकास प्राधिकरण के औचक निरीक्षण पर पहुंच गए। सुधांश पंत जेडीए मुख्यालय की बिल्डिंग में ग्राउंड फ्लोर से लेकर तीसरी मंजिल तक करीब 40 कमरों में गए। पंत के दौरे की सूचना मिलते ही जेडीए कमिश्नर मंजू राजपाल भी उनके साथ शामिल हो गई। अधिकारियों कर्मचारियों की उपस्थिति और फाइलें देखी, उनकी पेंडेंसी की डेट देखी। करीब आधा घंटा तक दौरा करने के बाद पंत ने सभी अधिकारियों को जेडीए के मंथन सभागार में बुलाया। यह सभी के साथ बैठक की। बैठक के बाद मीडिया से बात करते हुए पंत ने बताया, दो माह पहले और अब के काम में बहुत सुधार है। दौरे के दौरान कुछ कर्मचारियों के यहाँ पेंडेंसी और लापरवाही भी पंत को मिली। उन्होंने मीडिया से बात करते हुए एक दो अधिकारियों के खिलाफ कार्रवाई के संकेत दिए हैं। कोटा जिले में मजदूरी के पैसे लेकर लौट रही विवाहिता से गैंगरेप का मामला सामने आया है। इस मामले में रेलवे कॉलोनी थाना पुलिस ने सात आरोपियों को गिरफ्तार किया है, जिनमें दो आरोपी इस थाने के हिस्ट्री शीटर हैं। शिकायत पर पुलिस ने मामला दर्ज कर पीड़िता का मेडिकल करवाया। गिरफ्तार सभी आरोपी रेलवे कॉलोनी थाना क्षेत्र इलाके के रहने वाले हैं। जानकारी के अनुसार 40 वर्षीय विवाहिता मूल रूप से मध्य प्रदेश की रहने वाली है। वर्तमान में रेलवे कॉलोनी थाना क्षेत्र इलाके में रहती है। विवाहिता ठेकेदार के पास मजदूरी करती है। विवाहिता के तीन बेटे बेटी हैं। विवाहिता का पति बेटी के साथ एमपी गया हुआ था। विवाहिता मजदूरी के पैसे लेने ठेकेदार के पास गई थी। लौटते समय नहर के पास युवक उसे जबरन विद्युत सब स्टेशन के पास सुनसान जगह ले गए, फिर बारी बारी से रेप किया। पुलिस को अभी तक मामले में आठ आरोपी होने का पता लगा है। दिल्ली हाईकोर्ट से मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल को बड़ी राहत दी है। कोर्ट ने सीएम केजरीवाल को पद से हटाए जाने की मांग करने वाली याचिका पर फटकार लगाई। याचिका पर सुनवाई करते हुए हाईकोर्ट ने कहा कि यह पब्लिसिटी के लिए किया जा रहा है। कोर्ट ने कहा कि याचिकाकर्ता पर भारी जुर्माना लगाया जाएगा। आपके ही पूर्व विधायक रहे संदीप कुमार ने केजरीवाल की गिरफ्तारी और जेल जाने के बाद उनको सीएम पद से हटाने के लिए कोर्ट का दरवाजा खटखटाया था। इससे पहले अन्य लोगों की ओर से दायर इसी तरह की दो याचिकाएं पहले ही हाईकोर्ट की ओर से खारिज कर दी गई थी। वहीं आप सांसद संजय सिंह ने इलेक्टोरल बॉन्ड को लेकर बीजेपी पर हमला बोला। उन्होंने कहा कि इलेक्टोरल बॉन्ड का नाम पर भ्रष्टाचार हुआ। उन्होंने सुप्रीम कोर्ट को धन्यवाद की। कोर्ट ने पूरा डेटा जनता के सामने रखा गया। बांसवाड़ा डूंगरपुर लोकसभा सीट पर कांग्रेस चुनाव नहीं लड़ेगी। साथ ही बागीदौरा विधानसभा सीट पर होने वाले उपचुनाव में भी कांग्रेस अपना प्रत्याशी नहीं उतारेगी। इन दोनों सीट पर कांग्रेस ने भारतीय आदिवासी पार्टी बाप पार्टी के प्रत्याशी के समर्थन का ऐलान किया है। दरअसल बांसवाड़ा डूंगरपुर लोकसभा सीट पर कांग्रेस के चुनाव लड़ने और नहीं लड़ने को लेकर बीते चार दिन से चल रही चर्चा पर आखिर विराम लग गया। प्रदेश प्रभारी सुखजिंदर सिंह रंधावा ने सोशल मीडिया पर पोस्ट कर कांग्रेस और बीएपी के गठबंधन की घोषणा कर दी। उन्होंने लिखा, कांग्रेस बांसवाड़ा लोकसभा और बागीदोरा विधानसभा सीट पर उपचुनाव में भारतीय आदिवासी पार्टी के प्रत्याशी का समर्थन करेगी। आज़ादी के बाद यह पहला मौका होगा कि कांग्रेस इस लोकसभा सीट पर चुनाव नहीं लड़ेगी। देश की सबसे बड़ी पंचायत के चुनाव में इस बार पंजाब में अलग तरह की हवा बह रही है। कई मायने में पंजाब में इस बार का चुनाव पिछले सालों की तुलना में अलग है। अब तक गठबंधन कर चुनाव लड़ने वाले दल इस बार अलग होकर चुनाव रण में उतरे हैं, यानी दल अपनी अपनी ताकत का परीक्षण कर रहे हैं। हर कोई इस आंकलन में जुटा है कि इस बार पंजाब के चुनाव में क्या होगा। यहाँ भी आम आदमी पार्टी की सरकार है। आम आदमी पार्टी इंडिया गठबंधन का हिस्सा है, लेकिन पंजाब में सीट शेयरिंग पर बात नहीं बन पाई, इसलिए यहाँ कांग्रेस और आम आदमी पार्टी अलग अलग चुनाव लड़ रहे हैं। इस बार भाजपा और शिरोमणि अकाली दल के बीच भी गठबंधन नहीं हो पाया। ऐसे में कई सीटों पर भाजपा और अकाली दल के प्रत्याशियों के बीच कड़ा मुकाबला होने की संभावना है। चारों दलों के अलग अलग चुनाव लड़ने से पंजाब का चुनाव इस बार रोचक होना तय है। इस सप्ताह बैंकों में एक के बाद एक छुट्टियां देखने को मिलेंगी और कुछ राज्यों में सोमवार और मंगलवार हॉलिडे के कारण छुट्टियां अगले सप्ताह तक भी बढ़ जाएंगी। बैंकों में जाने वाले लोगों को यह सलाह दी जाती है कि वे स्थानीय और राज्य अवकाश छुट्टियों की पुष्टि करने के लिए अपनी निकटतम बैंक शाखाओं से जांच करें। अप्रैल 2024 में भारत में बैंक 12 दिनों के लिए बंद रहेंगे। भारतीय रिजर्व बैंक की ओर से जारी बैंकों की छुट्टियों की लिस्ट के अनुसार प्रत्येक राज्य में छुट्टियों की तारीख अलग अलग है। सभी राष्ट्रीय बैंकों में 9 अप्रैल, 10 अप्रैल, 11 अप्रैल, 13 अप्रैल और 14 अप्रैल को लगातार पांच छुट्टियां होंगी। कुछ राज्यों में 15 और 16 अप्रैल को क्रमशः बिहू और रामनवमी के लिए बैंक छुट्टियों पर हैं। छुट्टियों पर ऑनलाइन बैंकिंग सेवाएं जारी रहेंगी। हनुमानगढ़ जिले में आईपीएल मैच के दौरान क्रिकेट सट्टा कर रहे एक व्यक्ति को पुलिस ने गिरफ्तार किया है। उक्त व्यक्ति के पास से लाखों रुपए की नकदी के अलावा मोबाइल व नोट गिनने वाली मशीन भी बरामद की है। यह कार्रवाई नौहर थाना पुलिस ने की। पुलिस को सूचना मिली कि एक व्यक्ति अरकड़ी बस स्टैंड पर खड़ा है जो मोबाइल से आईपीएल पर क्रिकेट सट्टा कर रहा है। पुलिस मौके पर पहुंची। पुलिस ने बताया कि मौके से शिव चौक वार्ड नंबर 22 नौहर निवासी लोकेश कंदोई आईपीएल पर क्रिकेट सट्टा लगाते हुए मिला। पुलिस को देखकर उसने भागने का प्रयास किया, लेकिन पुलिस ने उसको दबोच लिया। लोकेश की तलाशी ली तो उसके पास से पांच लाख सतासी हजार रुपये नगद, तीन मोबाइल और नोट गिनने वाली मशीन बरामद हुई। हरियाणा में लोकसभा चुनाव से पहले जननायक जनता पार्टी में बगावत शुरू हो गई है। प्रदेश अध्यक्ष निशान सिंह ने पार्टी छोड़ दी है। उन्होंने अभी पार्टी हाईकमान को मौखिक रूप से पार्टी छोड़ने की जानकारी दी है। जल्दी लिखित इस्तीफा राष्ट्रीय अध्यक्ष अजय चौटाला को सौंपेंगे। निशान सिंह की कांग्रेस में जाने की अटकलें लगाई जा रही हैं। दिसंबर 2018 में जजपा बनने के साथ ही उन्हें प्रदेश अध्यक्ष की कमान सौंपी गई थी। 2021 और 2023 में जजपा के पूरे संगठन में फेरबदल हुआ, लेकिन निशान सिंह को हर बार प्रदेश अध्यक्ष की जिम्मेदारी मिली।
पार्टी के सूत्रों का कहना है कि निशान सिंह पार्टी के सीनियर नेताओं के कुछ फैसलों से सहमत नहीं हैं। उधर पार्टी की राष्ट्रीय महासचिव और नारनौल नगर परिषद की चेयरपर्सन कमलेश सैनी ने भी इस्तीफा दे दिया। इस्तीफा ईमेल के माध्यम से अध्यक्ष अजय चौटाला को भेजा है। माध्यमिक शिक्षा बोर्ड अजमेर से मान्यता प्राप्त प्रदेश भर के सरकारी व प्राइवेट स्कूलों में पढ़ने वाले नौवीं और ग्यारहवीं के विद्यार्थियों की वार्षिक परीक्षाएं सोमवार से शुरू हो गई। हालांकि प्रदेश के कुछ जिलों में यह परीक्षाएं 5 अप्रैल से शुरू हो चुकी हैं। अजमेर बोर्ड की 10वीं, 12वीं तथा 8वीं की बोर्ड परीक्षा समाप्त होने के बाद शिक्षा विभाग साल 2024 की स्थानीय परीक्षाओं का आयोजन कर रहा है। गौरतलब है कि पहले विभाग की ओर से जारी शिविरा पंचांग के अनुसार स्थानीय परीक्षाएं 8 से 25 अप्रैल के मध्य आयोजित की जानी थी, परंतु राज्य में दो चरणों में होने वाले लोकसभा चुनाव के चलते इन तिथियों की अवधि बढ़ाकर 5 से 30 अप्रैल कर दी गई थी। पहले दिन नौवीं का अंग्रेजी तथा ग्यारहवीं का हिंदी विषय का पेपर हुआ। परीक्षाएं 29 अप्रैल तक चलेंगी। रोहतक में भाजपा के उम्मीदवार डॉक्टर अरविंद शर्मा का जमकर विरोध हुआ। इस दौरान किसानों ने अरविंद शर्मा को काले झंडे दिखाए, जिस कारण उन्हें अपना भाषण बीच में ही छोड़कर जाना पड़ा। वहीं कार्यक्रम के दौरान विरोध कर रहे किसानों व भाजपा समर्थकों ने जमकर हंगामा भी हुआ। विरोध के कारण सांसद को अपना भाषण बंद करके कार्यक्रम से वापस लौटना पड़ा। डॉक्टर अरविंद शर्मा का गांव सैमण व गांव भैणी सुरजन बडाली में विरोध किया गया है। इससे पहले उनका रोहतक लोकसभा के कोसली हलके में भी विरोध हुआ था। आपको बता दें कि डॉक्टर अरविंद शर्मा गांव सैमान में व गांव भैणी सुरजन में आयोजित कार्यक्रमों में भाग लेने पहुंचे थे। इस दौरान किसानों ने विरोध किया और मुर्दाबाद के नारे लगाए। कार्यक्रम स्थल में घुसने को लेकर धक्का मुक्की भी हुई। पंजाब के कपूरथला के गोइंदवाल साहिब सड़क पर थाना फतुडिंगा के नजदीक एक महिंद्रा बलेरो पिकअप और वरना कार में भीषण टक्कर हो गई। इस हादसे में दो महिलाओं समेत तीन लोगों की मौत हो गई, जबकि तेईस लोग गंभीर रूप से घायल हो गए। घायलों को एक सौ आठ एम्बुलेंस की मदद से उपचार के लिए सिविल अस्पताल कपूरथला में भर्ती करवाया गया है। सूचना पर थाना फतुडिंगा पुलिस ने घायलों को अस्पताल में भर्ती करवाकर जांच शुरू कर दी है। बताया जा रहा है कि महिंद्रा बोलेरो पिकअप में सवार लोग तरनतारन जिले के नंगली गांव के रहने वाले हैं और श्री आनंदपुर साहिब से माथा टेकने के बाद गांव लौट रहे थे और रास्ते में फतुडिंगा से मुंडी मोड़ पर वरना कार की टक्कर में यह हादसा हुआ। हादसे में अमरीक कौर, गुरमीत कौर और कार चालक गुरप्रीत सिंह गोपी निवासी वासी सुल्तानपुर लोधी की मौके पर ही मौत हो गई।